नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Competition Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं अभिषेक गौरहा और हम डील कर रहे हैं current affairs. और आप सभी को पता है 15 सितंबर को हॉस्टल वार्डन के एग्जाम्स होने वाले हैं जो व्यापम द्वारा कंडक्ट कराए जाने वाले हैं। इसलिए आप लोगों के लिए 300 मोस्ट इंपॉर्टेंट हॉस्टल वार्डन्स के current affairs के क्वेश्चंस हम आप सभी के सामने लेकर के उपस्थित हो रहे हैं। जैसा कि आपको पता है, आपके एग्जाम में एक खंडिका है जिसका नाम है समसामयिकी घटनाएं, खेलकूद, देश विदेश, जिसके अंदर राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं, खेल एवं साहित्य, ये आप लोगों के सिलेबस में मेंशन है हॉस्टल वार्डन के। और यहाँ से आप लोगों के लिए current affairs बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसलिए हमने 300 क्वेश्चंस का एक क्या किया है, कलेक्शन बनाया है जो आपके हॉस्टल वार्डन में आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। ठीक है, क्योंकि ये 300 क्वेश्चंस बहुत ज्यादा हैं, इसलिए हम कोशिश करेंगे इन्हें 50-50 क्वेश्चंस की एक सीरीज में हम इन्हें आप सभी के सामने लेकर के आए, ताकि एक बार में ही हम 300 क्वेश्चंस को ग्रास्प करने से अच्छा हम 50-50 क्वेश्चंस को क्या करें, ग्रास्प करते चलें, ताकि हमारा एग्जाम में हम सही ऑप्टिमम परफॉर्मेंस दे सकें। ठीक है, आइए शुरू करते हैं हमारा ये सीरीज। जो आज का हमारा सीरीज होगा इसमें हम 50 क्वेश्चंस डील करेंगे current affairs संबंधित, जो हमारे हॉस्टल वार्डन के लिए हमारे लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाएंगे। साथ ही ये हमारा एक रिवीजन वीडियो भी हो जाएगा current affairs के जो क्वेश्चंस हमने सॉल्व किए हैं उसका। सबसे पहला जो सवाल है वो है, what is the name of document being prepared by Rajya Niti Aayog as a vision document for developed Chhattisgarh. विकसित छत्तीसगढ़ के लिए विजन डॉक्यूमेंट के रूप में राज्य नीति आयोग द्वारा तैयार किए जा रहे दस्तावेज का नाम क्या है? आप ऑप्शंस देखेंगे, कमेंट सेक्शन में आपके जो भी डाउट होंगे आप उन्हें हमें बताएंगे, और साथ ही आप कमेंट सेक्शन का यूज करते हुए सभी सवालों के जवाब देंगे, है ना। 300 क्वेश्चंस का ये पूरा का पूरा हमारा क्या रहेगा, हॉस्टल वार्डन को डेडिकेटेड पूरा का पूरा ये सीरीज रहेगा। ऑप्शन नंबर ए है अमृतकाल छत्तीसगढ़ विजन 2047, अमृतकाल छत्तीसगढ़ मिशन 2047, अमृतकाल छत्तीसगढ़ विजन 2050 या फिर अमृतकाल छत्तीसगढ़ मिशन 2050। राज्य नीति आयोग द्वारा जो विजन डॉक्यूमेंट के रूप में प्रिपेयर किया जा रहा है डॉक्यूमेंट, उसका नाम क्या है, ये आप लोगों को बताना है।
तो यहाँ पर आप लोगों का जो जवाब हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अमृतकाल छत्तीसगढ़ विजन 2047 के रूप में छत्तीसगढ़ की राज्य नीति आयोग द्वारा जो विकसित भारत 2047 का एक विजन है हमारी भारत सरकार का, उसके ही तहत हमारे छत्तीसगढ़ अमृतकाल विजन 2047 का क्या किया जा रहा है, निर्माण किया जा रहा है। सभी विभागों से उनकी जानकारियां ली जा रही हैं, उनका विजन जाना जा रहा है कि आगे 47 तक हम कैसे विकसित भारत में विकसित छत्तीसगढ़ के रूप में हम क्या करेंगे, एक योगदान देंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। What will be the name of community centers to be developed in villages of Chhattisgarh for employment promotion of women? यानी कि छत्तीसगढ़ में महिलाओं के रोजगार संवर्धन के लिए छत्तीसगढ़ के गांवों में विकसित किए जाने वाले सामुदायिक केंद्रों का नाम क्या होगा? मैत्री सदन, महतारी सदन, माता दाई सदन या फिर दाई दीदी सदन। इनमें से कौन सा ऑप्शन आप लोगों के लिए जवाब हो जाएगा, ये आप लोगों को बताना है। विमेन एम्पावरमेंट के लिए, एम्प्लॉयमेंट फॉर विमेन के लिए एक कम्युनिटी सेंटर्स के रूप में इन्हें चिन्हांकित किया जा रहा है छत्तीसगढ़ की विष्णु देव साय सरकार के द्वारा। इनका नाम क्या होगा? मैत्री सदन, महतारी सदन, माता दाई सदन, दाई दीदी सदन। आज हम 50 क्वेश्चंस डील करेंगे और इस तरीके से हम 50-50 क्वेश्चन के वीडियोस पर हम 300 क्वेश्चंस टच करेंगे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे आपके हॉस्टल वार्डन के लिए। यहाँ पर आप लोगों का जो जवाब हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, महतारी सदन के रूप में आप लोगों को देखने को मिलेगा। क्या? महिलाओं के रोजगार संवर्धन के लिए हर ब्लॉक में महतारी सदन का निर्माण किया जाएगा। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, which scheme of Chhattisgarh is to be operational in line with the Govardhan scheme of central government? Chhattisgarh की कौन सी योजना केंद्र सरकार की गोवर्धन योजना के अनुरूप क्रियान्वित की जाएगी? छत्तीसगढ़ की कौन सी योजना केंद्र सरकार की गोवर्धन योजना के अनुरूप क्या की जाएगी, क्रियान्वित की जाएगी? ये सवाल आप लोगों से पूछा जा रहा है, आप लोगों को इसका जवाब देना है। ऑप्शन नंबर ए है Gothan scheme, option number B है आपका Godhan scheme, option number C हो जाएगा आपका क्या, गोवंश अभ्यारण्य स्कीम, और ऑप्शन नंबर डी आपका हो जाएगा क्या, उपरोक्त में से कोई भी नहीं। ठीक है।
तो यहाँ पर आप लोगों के लिए जवाब हो जाएगा क्या? ऑप्शन नंबर सी, गोवंश अभ्यारण्य। गोवंश अभ्यारण्य नाम से ये स्कीम आप लोगों के लिए क्या की जाएगी, छत्तीसगढ़ में लागू की जाएगी, जो कि केंद्र सरकार की गोवर्धन स्कीम के समतुल्य होगी या फिर उसके समान होगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Where is Shiv Sagar dam located? Very important. ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, क्योंकि ये जो शिव सागर डैम है यहाँ पर माइग्रेटरी बर्ड जो है ये greater sand plover, greater greater sand plover नामक माइग्रेटरी बर्ड्स को देखा गया है, जो कि बहुत ही कम हमारे छत्तीसगढ़ में देखने को मिलती हैं। Option number A Mungeli, option number B Bilaspur, option number C Gaurela Pendra Marwahi या फिर ऑप्शन नंबर डी कबीरधाम। इनमें से कौन सा वो जिला है जहां पर शिव सागर बांध स्थित है, ये आप लोगों को बताना है। हमने ये सभी क्वेश्चंस को डील किया है हमारे मई, जून और जुलाई के current affairs में। हमारा जो पूरा अभी ये 300 सीरीज रहेगा 300 क्वेश्चंस का, ये होगा बेस्ड आपके मई, जून, जुलाई और अप्रैल, मई, जून, जुलाई, ये चार महीनों पर आपका बेस्ड होकर के ये सभी क्वेश्चंस आपके सामने आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आप लोगों का जो जवाब हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिलासपुर। बिलासपुर में स्थित है क्या शिव सागर बांध। अगर आप लोगों से पूछा जाए कि हाल ही में ग्रेटर सैंड प्लोवर नामक एक प्रवासी पक्षी कौन से जिले में देखने को मिली थी, तो ये भी इसका भी जवाब हो जाएगा क्या बिलासपुर। अगर आपसे स्थान पूछ ले तो ये हो जाएगा क्या शिव सागर बांध। आगे चलते हैं। Who has recently been appointed as the first female general manager of South Eastern Central Railway? मतलब दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे की पहली महिला महाप्रबंधक के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। हमारे जो जितनी भी ट्रेन्स थी जो लेट लतीफी हो रही थी, आज उनमें सुधार देखने को जो मिल रहा है वो इन्हीं के कारण है। और ये साउथर्न जो रेलवे है आपका दक्षिण रेलवे, उसमें ट्रैफिक कंट्रोल की महानिदेशक थी, जिनको छत्तीसगढ़ में पहली बार महिला साउथ ईस्टर्न सेंट्रल रेलवे की पहली महिला क्या बनाया गया है, जनरल मैनेजर बनाया गया है। ये कौन है? स्मृति कटेलिया, संतोषी चौहान, राजकुमारी तिवारी या फिर नीनू इटेरिया। स्मृति कुटेलिया, संतोषी चौहान, राजकुमारी तिवारी या फिर नीनू इटेरा।
बहुत इंपॉर्टेंट है, 80% चांसेस हैं इसके आपके एग्जाम में आने के। और ये हैं आपकी ऑप्शन नंबर डी नीनू इतेरा, तमिलनाडु से इन्हें स्पेशली बुलाया गया है कहां पर, साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे को मैनेज करने के लिए। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, where is the headquarter of South Eastern Central Railway located? दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे का जो आपका मुख्यालय है वो कहां पर स्थित है, ये आप लोगों को जवाब देना है। A Raipur, B Bilaspur, C Durg या फिर D Rajnandgaon. Option number B हो जाएगा इसका answer. South East Central Railway का जो मुख्यालय है वो कहां पर है, बिलासपुर में है। और इसके ही साथ आप लोग बताएंगे कि ये जो SECR है ये भारत के रेलवे का कौन से क्रमांक का जोन है, ये आप लोगों का होमवर्क होगा ये बताना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। In which amongst the following tribal culture it is a tradition to leave the house and shift to a new one after death of any family member, यानी कि निम्न में से किस आदिवासी संस्कृति में परिवार के किसी सदस्य की मृत्यु के बाद घर छोड़कर नए घर में चले जाने की क्या है परंपरा है, ये आप लोगों को बताना है। ऐसा कौन सा छत्तीसगढ़ का आदिवासी समूह है जो अपने परिवार के किसी सदस्य की मृत्यु हो जाने के बाद में सीधा घर छोड़ करके ही दूसरे घर में शिफ्ट हो जाते हैं। हाल ही में एक रिपोर्ट जारी किया गया था ट्राइबल डिपार्टमेंट के द्वारा, जिसमें इस कारण को मुख्यतः बताया गया था कि इस कारण से इन्हें मुख्य रूप से समाज की मुख्य धारा में नहीं जोड़ा जा पा रहा है, क्योंकि ये घर छोड़कर चले जाते हैं तो ना यहाँ पर प्रधानमंत्री आवास योजना जैसी योजनाओं का फल इन्हें मिल पा रहा है, और परमानेंट रेसिडेंट्स ना होने के कारण इन्हें जो अन्य मूलभूत सुविधाएं हैं वो भी मुहैया कराने में सरकार कहीं ना कहीं थोड़ी सी पीछे रह जा रही है। और उसका कारण क्या है, घर के किसी भी सदस्य की मृत्यु होने पर ये अपना घर छोड़कर चले जाते हैं। भुंजिया, पंडो, बैगा, पहाड़ी कोरवा। भुंजिया, पंडो, बैगा या फिर पहाड़ी कोरवा। इसका जवाब हो जाएगा आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर डी पहाड़ी कोरवा।
जो कि छत्तीसगढ़ की एक क्या है, पीवीटीजी है, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप है, विशेष रूप से पिछड़ी जनजाति। अगला क्वेश्चन हमारे पास में हो जाता है, which of the which tribe of Chhattisgarh is declared as particularly vulnerable tribal group by state government of Chhattisgarh? मतलब छत्तीसगढ़ की राज्य सरकार द्वारा अलग से चिन्हांकित किन्हें किया गया है विशेष रूप से कमजोर या पिछड़ी जनजातीय समूहों के रूप में, ये आप लोगों को बताना है। ऑप्शन ए है पंडो, भुंजिया, कमार या बिरहोर। और ऑप्शंस हमारे पास में हो जाएंगे केवल एक और चार, दो और तीन, एक और दो, दो और चार। राज्य सरकार द्वारा अलग से चिन्हांकित किया गया किन्हें है ये पूछा जा रहा है। पंडो, भुंजिया, कमार, बिरहोर, एक और चार, दो और तीन, एक और दो, दो और चार। तो इसका जो जवाब हो जाएगा आप लोगों के लिए वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक और दो, यानी कि जो पंडो और भुंजिया है इन दोनों को छत्तीसगढ़ सरकार ने अलग से पीवीटीजी में शामिल किया है, है ना। और इन दोनों के अलावा पांच आपके ऐसे पीवीटीजीज हैं जिन्हें केंद्र सरकार द्वारा क्या किया गया है, घोषित किया गया है पीवीटीजी। और इनके नाम क्या क्या हैं ये आप लोगों को कमेंट सेक्शन में लिख करके बताना है। ये जो पांच पीवीटीजी हैं जिन्हें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा किया गया है, इनके नाम आपको बताने हैं। और ये जो दो राज्य सरकार द्वारा किया गया है, गवर्नमेंट ऑफ छत्तीसगढ़, इनके द्वारा इन्हें चिन्हांकित किया गया है, ये कौन है, पंडो और भुजिया, ऑप्शन नंबर सी, एक और दो। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, where is the national youth athletics championship organised, यानी कि 2024 में जो राष्ट्रीय युवा एथलेटिक्स चैंपियनशिप ऑर्गेनाइज की गई थी, 2024 में राष्ट्रीय युवा एथलेटिक्स चैंपियनशिप जो ऑर्गेनाइज की गई थी वो कहाँ की गई थी, ये आप लोगों से सवाल पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए है भुवनेश्वर, ऑप्शन बी है रायपुर, ऑप्शन सी है बिलासपुर, ऑप्शन सी है दिल्ली और ऑप्शन डी है आपका बिलासपुर। 2024 में मई के महीने में राष्ट्रीय युवा एथलेटिक्स चैंपियनशिप का आयोजन कराया गया था, वो कहाँ कराया गया है, भुवनेश्वर, रायपुर, दिल्ली या फिर बिलासपुर?
इसका जो जवाब हो जाएगा ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, बिलासपुर में 2024 में क्या कराया गया है? राष्ट्रीय युवा एथलेटिक्स चैंपियनशिप का आयोजन कराया गया है। अगला है गंधेश्वर महादेव मंदिर कहाँ स्थित है? वेरी इंपॉर्टेंट, हाल ही में यहाँ पर उत्खनन कार्य किए जा रहे हैं जिसमें आपके बहुत सारे प्रस्तर के आ, आपके स्टैचूज मिले हैं, यानी कि स्टोन स्टैचूज यहाँ पर मिले हैं। तो गंधेश्वर महादेव कहाँ पर है? सिरपुर में है, राजिम में है, दंतेवाड़ा में है या फिर मल्हार में है? जैसे ही आप इस मंदिर के अंदर में प्रवेश करेंगे उसी समय से ही आपको तुलसी की खुशबू आनी शुरू हो जाएगी और इसी तुलसी की खुशबू के कारण इनका नाम रखा गया है क्या? गंधेश्वर महादेव शिव मंदिर, है ना। और ये आप लोगों को देखने मिलता है महासमुंद के सिरपुर में, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। Who amongst the following is ex officio chairman of Tribal Advisory Council of Chhattisgarh? निम्नलिखित में से कौन छत्तीसगढ़ की जनजातीय सलाहकार परिषद का पदेन अध्यक्ष होता है या फिर है? Minister in charge of tribal affairs, chief minister, chief secretary, none of the above. जनजातीय मामलों के प्रभारी मंत्री, मुख्यमंत्री, मुख्य सचिव या फिर इनमें से कोई नहीं। जनजातीय सलाहकार परिषद, इसका जवाब देने के साथ साथ आप सभी ये बताएंगे कि जनजातीय सलाहकार परिषद का संविधान के कौन से अनुसूची और कौन से अनुच्छेद में उल्लेख किया गया है, और साथ ही आप ये भी बताएंगे कि भारत देश में कितने राज्यों में जनजातीय सलाहकार परिषद है। ये दोनों चीजें, क्योंकि ये जब हम current affairs डील कर रहे थे हमने इस सभी को डिटेल में देखा है, कौन से अनुसूची के कौन से अनुच्छेद में कहां पर ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल का गठन के बारे में बताया गया है, कौन उसके अध्यक्ष होंगे, कौन उपाध्यक्ष होंगे, उसकी कुल मिलाकर के उसमें कितने सदस्य होंगे, कितने अनुसूचित जनजाति के सदस्य होंगे, कितने सामान्य, सब कुछ हमने देखा है। आप अभी फिलहाल हमें जवाब देंगे, who amongst the following is ex officio chairman of tribal advisory council? पदेन अध्यक्ष या फिर अध्यक्ष कौन होता है? जनजातीय मामलों का प्रभारी मंत्री, मुख्यमंत्री, मुख्य सचिव या फिर इनमें से कोई नहीं। आंसर हो जाएगा आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर ए, माफ कीजिएगा option number B, chief minister या फिर मुख्यमंत्री होते हैं पदेन अध्यक्ष। दूसरा क्वेश्चन है, मतलब बारहवां क्वेश्चन है।
Who amongst the following is ex officio chairman of Rajya Niti Aayog of Chhattisgarh? निम्नलिखित में से कौन छत्तीसगढ़ के राज्य नीति आयोग का पदन, पदेन अध्यक्ष है? इस सवाल का जवाब देने के साथ साथ आप ये बताएंगे ये जो राज्य नीति आयोग है इसका पहले नाम क्या था, क्योंकि हाल ही में इसे क्या बनाया गया है, राज्य नीति आयोग का नाम दिया गया है, लेकिन इससे पहले इसका नाम कुछ और था। हमने डील किया है, आप बताएंगे इसका राज्य नीति आयोग से पहले क्या नाम था। अभी सवाल का जवाब देंगे। एक्स ऑफिशियो चेयरमैन कौन है राज्य नीति आयोग के? Minister of urban administration, secretary of state urban development authority, ये अर्बन है, urban development authority, chief minister या फिर इनमें से कोई नहीं। शहरी प्रशासन, शहरी प्रशासन के मंत्री, ये यहां पर आपका मंत्री आएगा, शहरी प्रशासन के मंत्री, या फिर ऑप्शन नंबर बी राज्य शहरी विकास प्राधिकरण के सचिव, या फिर ऑप्शन नंबर सी मुख्यमंत्री, या इनमें से कोई भी नहीं है एक्स ऑफिशियो चेयरमैन या फिर पदेन अध्यक्ष राज्य नीति आयोग के। तो यहां पर जो आप लोगों के लिए जवाब हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मुख्यमंत्री ही होते हैं किसके, राज्य नीति आयोग के पदेन अध्यक्ष। हम सब, हम सारी चीजों को बहुत डिटेल में हमने डील किया है, हमारा जो वीकली current affairs का सीरीज चल रहा है उसमें, इसलिए हम अभी इसमें बहुत ज्यादा डेप्थ में नहीं जाएंगे। हम टारगेट कर रहे हैं Hostel Warden के current affairs को। 15 में से एटलीस्ट हम 13-14 क्वेश्चंस बना करके आए, ये हम कोशिश करेंगे। Who amongst the following is vice chairman of Rajya Niti Aayog of Chhattisgarh? अच्छा, हम छत्तीसगढ़ के current affairs पढ़ रहे हैं, लेकिन आपकी जो खंडिका है Hostel Warden की, उसमें छत्तीसगढ़ की समसामयिकी कहीं पर मेंशन नहीं किया है, लेकिन उसमें लिखा हुआ है राष्ट्रीय एवं अंतरराष्ट्रीय समसामयिकी। तो राष्ट्रीय समसामयिकी के अंदर में हमारा छत्तीसगढ़ की भी समसामयिकी आएगी ही आएगी। आप इस भ्रम में ना रहिएगा कि छत्तीसगढ़ के current affairs नहीं आएंगे, ठीक है। चलिए, who amongst the following is vice chairman of Rajya Niti Aayog of Chhattisgarh? राज्य नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? A Ajay Singh, B Vivek Dand, C Amitabh Jain, या फिर डी आदित्य मिस्त्री। आदित्य मिस्त्री, अजय सिंह, विवेक डांड, अमिताभ जैन, आदित्य मिस्त्री। उपाध्यक्ष कौन है? अध्यक्ष कौन है? विष्णुदेव साय। उपाध्यक्ष कौन है? तो ये हो जाएगा आप लोगों के लिए option number C, Amitabh Jain को एक्स्ट्रा क्या दिया गया है, प्रभार दिया गया है राज्य नीति आयोग के किसके रूप में, उपाध्यक्ष के रूप में। चलिए अगला क्वेश्चन है।
इसको आप लोगों को मैच द फॉलोइंग करना है। एक तरफ आप लोगों को दिया है जनजाति और दूसरे तरफ उसके विकास प्राधिकरण दिए गए हैं। इन्हें आप मैच द फॉलोइंग करेंगे कि कहां पर किस जनजाति के विकास प्राधिकरण को स्थापित किया गया है। बैगा, कमार, पहाड़ी कोरवा, पंडो, सूरजपुर, गरियाबंद, कबीरधाम, अंबिकापुर। आप लोग इसको मैच द फॉलोइंग करके यहां पर ऑप्शंस में से चूज करेंगे ए, बी, सी या फिर डी। तो यहां पर जो हमारे लिए जवाब हो जाएगा, बैगा जो है इसका जो प्राधिकरण है ये है आपका कहां पर, कबीरधाम में। कमार विकास प्राधिकरण है आपका गरियाबंद में। पहाड़ी कोरवा जो है ये आप लोगों को कहां पर मिलेगा, ये आप लोगों को मिलेगा अंबिकापुर में। और जो पंडो है, पंडो का विकास अभिकरण जो है ये मिलेगा आपको सूरजपुर में। तो ऑप्शन हमारे पास में एक वन का थ्री ये, तो ऑप्शन डी हमारा कैंसिल हो जाता है। फिर टू का सेकंड यानी कि टू का सेकंड इन दोनों में है, यानी कि ऑप्शन ए भी कैंसिल हो जाता है। थ्री का फोर यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारे लिए हो जाता है क्या आंसर। जिसने जिसने भी आंसर सी लिखा है very good, well and good. ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह में चलते हैं। How many tribal development cells are there in Chhattisgarh, यानी कि छत्तीसगढ़ में कितने आदिवासी विकास प्रकोष्ठ की बात कर रहा है, सेल्स कितने हैं, सात, आठ, नौ, दस। एक है अभिकरण और अभिकरण के अंडर में आप लोगों को देखने मिलेंगे सेल्स या फिर प्रकोष्ठ। ये सब कुछ हमने डील किया है हमारे वीकली current affairs की जो सीरीज है उसमें। सात, आठ, नौ या दस। तो हमारे पास छत्तीसगढ़ में कुल मिलाकर के नौ जनजातीय विकास प्रकोष्ठ कार्यरत हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। How many tribal development authorities are operational in Chhattisgarh, यानी कि कितने आदिवासी विकास प्राधिकरण है छत्तीसगढ़ में, छह, सात, आठ या फिर नौ। छह, सात, आठ या फिर नौ। तो प्रकोष्ठ की जब हमने बात की तो प्रकोष्ठ कितने हैं हमारे पास में, नौ। लेकिन जब हम बात करेंगे किसकी, अथॉरिटीज या फिर प्राधिकरणों की, तब हमारे पास में कितने हो जाएंगे, कितने हो जाएंगे भाई, ये हो जाएंगे आपके पास में छह। ऑप्शन नंबर ए, छह प्रकोष्ठ, माफ कीजिएगा, छह अभिकरण हमारे छत्तीसगढ़ में ऑपरेशनल है जो ट्राइबल विकास के लिए काम कर रहे हैं। From which state does Ninu Itera the first general manager of South Eastern Central Railway belongs to. दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे की पहली महिला महाप्रबंधक नीनू इतेरा किस राज्य से हैं, ये आप लोगों को बताना है। अभी ही हाल ही में थोड़ी देर पहले ही हम बात करते करते इस पर चर्चा किए हैं कि साधन रेलवे के ट्रैफिक कंट्रोल मैनेजमेंट का प्रभार था इनके पास में, और इन्हें विशेष कर छत्तीसगढ़ में जो ट्रेनों की लेट लतीफी है, ट्रेनों की जो रेल विकास है, उन सभी में जो कमी आई थी उनके लिए इनको बुलाया गया है। बहुत ही ज्यादा स्ट्रिक्ट ये महिला है और ये जहां भी जाती हैं वहां को पूर्णतः करप्शन फ्री कर देती हैं। तो हमारे लिए गौरव की बात है कि नीनू तेरिया जी हमारे छत्तीसगढ़ में साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे की क्या बनकर के आई हैं, महाप्रबंधक बनकर के आई हैं। केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, ये कहां से हमारे छत्तीसगढ़ में इनका पद स्थापना किया गया है, इसका जवाब आप लोगों को देना है। केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश। इसका जो जवाब है ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तमिलनाडु। चलिए आगे चलते हैं। Who amongst the following was not the part of women compound archery team which clinched gold medal at stage 1 and stage 2 of archery world cup? हाल ही में जो महिला तीरंदाजी, माफ कीजिएगा, तीरंदाजी का विश्व कप आयोजित किया गया था, उसमें से कौन सी महिला उस कंपाउंड तीरंदाजी टीम का हिस्सा नहीं है जिन्होंने स्टेज 1 और स्टेज 2 में गोल्ड मेडल हासिल किया है? ये आप लोगों को बताना है। हमारे भारत की त्रि महिला सदस्यीय जो कंपाउंड टीम रही है उसने इस बार का जो वर्ल्ड कप रहे हैं तीरंदाजी के, वो 4 चरणों में हुए हैं। उन 4 चरणों में शुरुआत के दोनों स्टेजेस में ही क्या किया है, गोल्ड मेडल जीता है। और वो कौन-कौन से लोग थे, या फिर इस सवाल में पूछा जा रहा है कौन वो एक पर्टिकुलर महिला है जो उस टीम का हिस्सा नहीं रही है। प्रतिभा सिंह, परनीत कौर, अदिति स्वामी या फिर ज्योति सुरेखा, इनमें से कौन है वो जो उस टीम का हिस्सा नहीं रही है, ये आप लोगों से पूछा जा रहा है। तो इसका जवाब आप लोगों के लिए हो जाएगा option number A, Pratibha Singh. Pratibha Singh उसमें उस टीम की हिस्सा नहीं रही हैं। बाकी तीनों परनीत कौर, अदिति स्वामी और ज्योति, ज्योति सुरेखा, इन तीनों ही वो महिला कंपाउंड तीरंदाजी टीम का हिस्सा रही हैं जिसने तीरंदाजी विश्व कप 2024 के स्टेज 1 और स्टेज 2 में क्या जीता है, स्वर्ण पदक जीता है। अगला क्वेश्चन है, which match the following stages of archery world cup with location they are organised at. मतलब हमने अभी ही बात की आर्चरी जो है तीरंदाजी का विश्व कप इस बार चार स्टेजेस में किया जा रहा था ऑर्गेनाइज, और चारों ही अलग-अलग कहां पर, अलग-अलग स्थानों पर इनका आयोजन किया गया है। आप लोगों को मैच ये करना है कि कौन से स्टेज को कौन से स्थान पर आयोजित किया गया है, क्योंकि हमारे देश की महिला टीम ने बहुत ही जबरदस्त परफॉर्मेंस यहाँ पे किया है, इसलिए ये क्वेश्चन भी आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा क्या हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप लोग ऑप्शंस देखेंगे और मैच द फॉलोइंग करेंगे। Stage one, stage two, stage three, stage four. Shanghai China, Yecheon South Korea, Antalya Turkey या फिर Tlaxcala Mexico. Shanghai, Yecheon, Antalya, Tlaxcala. ये बिल्कुल रटने वाला फैक्ट है, इसमें समझने को कुछ भी नहीं है। तो जो पहला स्टेज था ये आपके शंघाई चाइना में ऑर्गेनाइज कराया गया था। जो चौथा स्टेज था ये तक्सक्ला मैक्सिको में कराया गया था। जो दूसरा था वो योशियन में कराया गया है और तीसरा कहाँ कराया गया है, अंतालिया टर्की में कराया गया है। अगर आप इनके नाम याद नहीं कर पा रहे हैं तो एटलीस्ट आप इनके नाम याद कर लीजिएगा, चाइना, साउथ कोरिया, टर्की और मैक्सिको में कराए गए थे। तो ऑप्शन नंबर सी हमारे पास में हो जाएगा क्या आंसर, वन टू थ्री और फोर। ठीक है, वन टू थ्री फोर ये हो जाएगा हमारा क्या आंसर। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। Which amongst the following teams are participating for the first time in ICC World Cup? यानी कि 2024 में जो आईसीसी के वर्ल्ड कप हुए, इंटरनेशनल काउंसिल फॉर क्रिकेट के जो क्या हुआ है, वर्ल्ड कप आयोजन कराया गया है, उसमें कुछ ऐसी टीमें थी जिन्होंने पहली बार भाग लिया या फिर पार्टिसिपेट किया। वो कौन-कौन सी थी? America, Canada, Uganda, Pakistan. Only one, one and two, one two three या फिर वन टू थ्री फोर, यानी कि चारों ने ही क्या किया, पहली बार पार्टिसिपेट किया है। ये आप लोगों को बताना है कौन-कौन सी वो टीम रही हैं जो 2024 के आईसीसी वर्ल्ड कप में पहली बार प्रतिस्पर्धा में भाग लिया है जिन्होंने। ओनली वन, वन टू, वन टू थ्री या फिर one two three and four, America, Canada, Uganda, Pakistan.
तो यहाँ से जो आप लोगों के लिए जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा option number C, one two three and four, यानी कि माफ कीजिएगा वन टू एंड थ्री, यानी कि अमेरिका, कनाडा और युगांडा, ये तीनों ही ऐसे देश रहे हैं जिन्होंने पहली बार आईसीसी वर्ल्ड कप में क्या किया है, पार्टिसिपेट किया है। सवाल सेम है। How many total matches of T twenty World Cup 2024 are to be hosted in America? मतलब विश्व कप 2024 के कुल कितने खेलों की मेज, मेजबानी अमेरिका ने की है? 2024 के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के कितने मैचेस की मेजबानी अमेरिका ने की है, ये आप लोगों को बताना है। 55, 16, 39 या फिर 40। 55, 16, 39, 40। जवाब इसका हो जाएगा आपका क्या? 16 मैचेस की मेजबानी की है किसने? अमेरिका ने। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। चलिए, which amongst the following country countries hosted T twenty world cup, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जो 2024 का विश्व कप रहा टी ट्वेंटी का आईसीसी के द्वारा, उसे किस देश ने या फिर किन किन देशों ने मेजबानी उसकी की है, ये आप लोगों को बताना है। ऑप्शंस हैं आपके पास में अमेरिका, नाइजीरिया, वेस्ट इंडीज या फिर option number D both A and C. America, Nigeria, West Indies या फिर बोथ ए एंड सी, यानी अमेरिका और वेस्ट इंडीज दोनों ही। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, माफ कीजिएगा option number D, both A and C, यानी कि अमेरिका और वेस्ट इंडीज दोनों ही संयुक्त रूप से क्या किया है, मेजबानी की है किसकी, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो 2024 में हुई। आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 में कितने पूर्ण सदस्य और एसोसिएट सदस्य देशों की टीमों ने भाग लिया है, ये आप लोगों को बताना है। कितनी फुल मेंबर टीम्स रही हैं और कितनी एसोसिएट कंट्री की टीम्स रही हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए ये जो आपका आईसीसी टी ट्वेंटी से सवाल आपके आएंगे ही आएंगे, ठीक है।
नौ, नौ फुल मेंबर। अब ये देखिए रिस्पेक्टिवली की बात कर रहा है, मतलब जो पहला आंकड़ा है वो फुल मेंबर का है, पूर्णकालिक सदस्य का है, और जो दूसरा आंकड़ा है वो एसोसिएट सदस्य का है या फिर एसोसिएट सदस्य का है, ठीक है। तो नौ ग्यारह ग्यारह नौ ग्यारह ग्यारह या फिर नौ नौ देशों की टीमों ने इसमें पार्टिसिपेट किया है, ये आप लोगों को बताना है। तो जो कुल मिलाकर के फुल मेंबर्स थी जिन्होंने पार्टिसिपेट किया है उनकी संख्या थी ग्यारह, और जो एसोसिएट मेंबर्स थे उनकी संख्या है कितनी, नौ। हमने ये सभी चीजों को अपने current affairs में डील किया है, जो वीकली हमारा current affairs चल रहा है। लेकिन अगर आप लोगों को से वो गलती से मिस हो गया है, आप लोगों को कोई चीजों से समझ में नहीं आ रहा है, कोई डाउट है, हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा। कमेंट के जवाब देने की हम पूरी पूरी कोशिश करेंगे। चलिए अगला देखते हैं, where is desert national park of India located? Bharat का मरुस्थल राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? मरुस्थल राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि यहाँ का जो राजस्थान की जो राष्ट्रीय पक्षी है उसकी उसकी जनसंख्या में, उनके कुनबे में बहुत ही ज्यादा वृद्धि हुई है, और ये हमारे देश के पर्यावरणविदों के लिए एक बहुत ही क्या है, खुशखबरी है। इसलिए ये क्वेश्चन हमारा current affairs में बना रहेगा। तो जो national desert national park of India है वो कहां पर स्थित है? जयपुर में, बीकानेर में जो राजस्थान में है, या फिर पूंछ में है जम्मू कश्मीर में, या फिर जैसलमेर राजस्थान। कौन सी जगह पर desert national park of India located है? जयपुर राजस्थान, बीकानेर राजस्थान, पुंछ जम्मू कश्मीर, या फिर जैसलमेर राजस्थान। इसका जवाब हो जाएगा आप लोगों के लिए option number D, Jaisalmer Rajasthan में है क्या डेजर्ट नेशनल पार्क या फिर मरुस्थलीय राष्ट्रीय उद्यान भारत का। Which is the state bird of Rajasthan? बहुत ज्यादा important, very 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 important, बहुत ज्यादा ये current affairs में कंटिन्यूअसली बना रहा था। कालिज पीजेंट, गोडावन, सारस क्रेन, या फिर इनमें से कोई नहीं। कालिज तीतर, गोडावन, सारस क्रेन या फिर इनमें से कोई नहीं। राजस्थान की राजकीय पक्षी कौन सी है ये आप लोगों को बताना है, जिसका कुनबा लगातार बढ़ता जा रहा है, जो एक देश के लिए बहुत ही अच्छी बात है, पर्यावरण के लिए अच्छी बात है। जो कहां पर पाई जा रही है? Desert national park of India में पाई जा रही है, जो कहां पर है आपका? राजस्थान के जैसलमेर में है। और ये जो आंसर है ये आप लोगों के लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गोडावन।
इस गोडावन का एक और नाम है और ये आप लोगों के लिए होमवर्क होगा। राजस्थान की जो स्टेट बर्ड है, राजकीय पक्षी है, जिसका नाम गोडावन है, उसका एक और नाम क्या है, ये आप लोग सभी खोज करके हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करेंगे। Who amongst the following won the Scripps National Spelling Bee Competition 2024 IMP? निम्नलिखित में से किसने स्क्रिप्स नेशनल स्पेलिंग बी प्रतियोगिता 2024 जीती है? बृहत सोम, राधिका मर्चेंट, पूर्णिमा श्रेष्ठ का या फिर आरती यादव। बृहत सोम, राधिका मर्चेंट, पूर्णिमा श्रेष्ठ या फिर आरती यादव, इनमें से किसने Scripps National Spelling Bee Competition 2024 को जीत लिया है? इसका जवाब आप लोगों को देना है। इसका जवाब आप लोगों के लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बृहत सोम। ठीक है, क्या है ये Scripps National Spelling Bee Competition? हम लोग अपने current affairs के वीकली सीरीज में डिटेल में डील कर चुके हैं। आइए अगला देखते हैं। When is World Hunger Day observe? विश्व भूख दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? ये आप लोगों को जवाब देना है। 27 मई, 29 मई, 28 मई या फिर 30 मई, इनमें से कौन सा वो दिन है जिस दिन हम क्या मनाते हैं? विश्व भूख दिवस या फिर वर्ल्ड हंगर डे मनाते हैं। 27 मई, 29 मई, 28 मई या फिर 30 मई। इसका जवाब आप लोगों के लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 28 मई। फैक्ट है, रट लीजिएगा। What was the theme of World Hunger Day 2024? यानी कि विश्व भूख दिवस 2024 का थीम क्या था? Option A, thriving mothers thriving world, option B, thriving nature thriving mothers, option number C, toward zero hunger, option number D, towards a nutritious world. समृद्ध मां समृद्ध दुनिया, समृद्ध प्रकृति समृद्ध माताएं, भुखमरी को शून्य करने की ओर, एक पौष्टिक विश्व की ओर। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, very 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 important question है। 2024 के विश्व हंगर डे या फिर विश्व भूख दिवस जो 28 मई को मनाया गया था, उसका थीम क्या था?
Option A thriving mothers thriving world, option B thriving nature thriving mothers, option number C towards zero hunger, या फिर option number D towards a nutritious world. समृद्ध मां समृद्ध दुनिया, समृद्ध प्रकृति समृद्ध माताएं, भुखमरी को शून्य करने की ओर, एक पौष्टिक विश्व की ओर। तो यहां पर आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आंसर, यानी कि थ्राइविंग मदर्स थ्राइविंग वर्ल्ड। ये है इस बार का थीम। इस बार का क्या रहा है, ये थीम रहा है विश्व भूख दिवस का। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, 29th question, what is the name of India's first rocket with 3D printed engine? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। 3D printed engine वाले भारत के पहले, ये विश्व का पहला होगा, ये विश्व का पहला है, it is not India's, it is world's first, विश्व का सबसे पहला है। 3D printed rocket engine का नाम क्या है? वायुपुत्र सॉर्टेड, अग्निपुत्र सॉर्टेड, वायु बाण सॉर्टेड या फिर अग्नि बाण सॉर्टेड। तो जो ये विश्व का पहला 3D printed rocket engine है, इसका नाम क्या है? वायुपुत्र, अग्निपुत्र, आयु, वायु बाण या फिर अग्निबाण सॉर्टेड। ये जो सॉर्टेड है इसका फुल फॉर्म है sub orbital, sub orbital technological demonstrator. ये जो एस ओ आर टी ई और डी, इनसे मिलकर के बनाया गया है किसको? सॉर्टेड। ये फुल फॉर्म भी आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सब ऑर्बिटल टेक्नोलॉजिकल डेमोन्स्ट्रेटर। और जो जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ये है आपका अग्निबाण सॉर्टेड। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हाईली एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है आपके हॉस्टल वार्डन के एग्जाम में। अगला क्वेश्चन है, the first private rocket launch of India took place from Sriharikota. Agnibaan sorted is prepared by which space tech company? Bharat का पहला निजी रॉकेट लॉन्च श्रीहरिकोटा से हुआ। अग्निबान सॉर्टेड किस स्पेस टेक कंपनी द्वारा तैयार किया गया है? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। ये जो आपका अग्निबाण सॉर्टेड है, इससे संबंधित सभी क्वेश्चन आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो जो अग्निबाण सॉर्टेड है ये विश्व का पहला क्या है? थ्री डी प्रिंटेड इंजन है, three D printed rocket engine है।
थ्री डी प्रिंटेड क्या है ये, रॉकेट इंजन। साथ में इसके, इसका जो लॉन्च हुआ वो हमारा क्या है, India's first, India's first private rocket launch. कहां से हुआ ये? श्रीहरिकोटा। ठीक है, अब ये बताना है कि ये जो रॉकेट इंजन है इसको प्रिपेयर किस टेक्निकल, आपका स्पेस टेक कंपनी ने किया है? Agniputra private limited, Vayuputra private limited, Agnikul Cosmos या फिर Vayukul Cosmos. Agniputra private limited, Vayuputra private limited, Agnikul Cosmos या फिर वायुपुत्र कॉस्मोस, इनमें से किसने आपका इसे तैयार किया है, इसका जवाब आप लोगों को देना है। तो इसका जवाब जो हो जाएगा ये हो जाएगा आपका option number C, Agnikul Cosmos. ये जो आपका अग्नि बाण सॉर्टेड है, इससे संबंधित सभी क्वेश्चन आप लोगों के लिए क्या हो जाएंगे, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाएंगे। अब ये जो अगला क्वेश्चन है इसको देख लेते हैं। What is the world unemployment rate in 2024 according to World Labour Organization? विश्व श्रम संगठन के अनुसार 2024 में विश्व बेरोजगारी दर क्या रहेगी? वर्ल्ड अनएम्प्लॉयमेंट रेट, विश्व बेरोजगारी दर 2024 में क्या रहने वाली है, किसके अकॉर्डिंग? विश्व श्रम संगठन के अकॉर्डिंग। 2.9, 3.9, 4.9 या फिर 5.9? 2.9, 3.9, 4.9 या फिर 5.9। आप लोग इसका सभी का जवाब देंगे। इसका जो जवाब हो जाएगा ये हो जाएगा आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर सी 4.9। वैश्विक बेरोजगारी दर जो होने वाली है वो 4.9% रहने वाली है 2024 में। अगला देखते हैं, which amongst the following were merged to form National Statistical Office in March 2019। मार्च 2019 में राष्ट्रीय सांख्यिकीय कार्यालय बनाने के लिए निम्नलिखित में से किससे विलय किया गया था? राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण कार्यालय ऑप्शन 1, केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय 2, 20 सूत्रीय कार्यक्रम 3, बुनियादी ढांचा और परियोजना निगरानी 4। इनमें से किसे या फिर किसे किसे मर्ज करके क्या बनाया गया है? राष्ट्रीय सांख्यिकीय कार्यालय बनाया गया है, ये आप लोगों को बताना है। National sample survey office, central statistical office, 20 points programme या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर एंड प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग।
किसे किसे मिला करके नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस या फिर नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस बनाया गया है, एनएसओ बनाया गया है मार्च 2019 में? इसका जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, केवल एक और दो, यानी कि राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण कार्यालय और केंद्रीय सांख्यिकीय कार्यालय, इन दोनों को मिलाकर के बनाया गया है क्या? राष्ट्रीय सांख्यिकीय कार्यालय, नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन और सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, ये दोनों को मिला करके बनाया गया है क्या? नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। कब बनाया गया? मार्च 2019 में। अगला सवाल जो हमारे पास में हो जाएगा, When did Ministry of Statistics and Program Implementation came into existence as an independent ministry? सांख्यिकीय एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय एक स्वतंत्र मंत्रालय के रूप में कब अस्तित्व में आया? 1999, 2000, 2001 या फिर 2002? तो ये आपका जो स्वतंत्र मंत्रालय था सांख्यिकीय एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय, ये 1999 में क्या हुआ था? एक स्वतंत्र अस्तित्व में आया था। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो है हमारा, what is relation between GDP and GVA? GDP और जीवीए के बीच क्या संबंध है? जीडीपी और जीवीए के बीच में क्या संबंध है? ये आपके इकोनॉमिक्स का बेसिक क्वेश्चन है, इकोनॉमिक्स का बेसिक क्वेश्चन है, चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं, लेकिन इसका आंसर हो जाएगा GDP is equals to GVA plus taxes minus subsidies. जब हमारा current affairs का सीरीज चल रहा था हफ्ता वाला वीकली, उसमें हमने इसको अच्छे से डील किया है। हालांकि ये इस एग्जाम के लिए पर्टिकुलरली बहुत ज्यादा काम का नहीं है। ठीक है, इसके बाद में जो आपका रियल जीडीपी क्या होता है ये आप लोगों को बताना है। स्थिर मूल्यों पर गणना की गई जीडीपी, बाजार मूल्यों पर गणना की गई जीडीपी, मूल्य ह्रास घटाने के बाद गणना की गई जीडीपी, विदेशों से आय के शुद्ध प्रवाह को समायोजित करने के बाद गणना की गई जीडीपी। तो इसका जवाब आप लोगों के लिए हो जाएगा option number A, GDP calculated at constant price is known as real GDP. Economics का सवाल है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
Base year for calculation of real GDP, वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद की गणना करने के लिए आधार वर्ष कौन सा है, ये आप लोगों को बताना है। 2001 2, 2011 12, 2017 18 या फिर 2021 22। वास्तविक जीडीपी यानी कि जो कांस्टेंट प्राइसेस पर है, कांस्टेंट प्राइस पर जीडीपी होता है, उसका आधार वर्ष कौन सा होता है, ये आप लोगों को बताना है। 2001 2, 2011 12, 2017 18 या फिर 2021 22। जो जवाब हो जाएगा ये हमारे लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 2011 12। वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद की गणना के लिए जो आधार वर्ष है वो 2011-12 है। अब यहां से फिर हम आ जाते हैं अपने current affairs में। What is the growth rate of Indian economy according to NSO in the year 2023-24, यानी कि 2023-24 में एनएसओ नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के अनुसार भारतीय अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर क्या रहेगी? वेरी इंपॉर्टेंट। भारतीय अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर यानी कि वास्तविक जीडीपी की वृद्धि दर कितनी रहेगी, यह आप लोगों से पूछा जा रहा है। 7.2, 8.2, 7, 9.2 या फिर 10.2। 7.2, 8.2, 9.2 या फिर 10.2। तो जो 2023-24 में एनएसओ द्वारा भारतीय अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर होने का मापन है वो है आपका 7.2% से आपकी अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर रहने का एक अनुमान लगाया गया है। किसके द्वारा? एनएसओ के द्वारा। और अगला जो सवाल है ये है, what is the actual size of Indian economy real GDP according to NSO, यानी कि एनएसओ के अनुसार भारतीय अर्थव्यवस्था का वास्तविक आकार क्या है रियल जीडीपी, वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद के हिसाब से। एक सौ तिहत्तर दशमलव आठ दो लाख करोड़, दो सौ पंचानवे दशमलव छत्तीस लाख करोड़, तीन सौ तिहत्तर दशमलव छत्तीस लाख करोड़ या फिर एक सौ एक दशमलव बयासी लाख करोड़। ये आपका एक्चुअल आकार है अर्थव्यवस्था का। तो इनमें से क्या आकार रहने वाला है 2023-24 में, ये बताया गया है किसके द्वारा? एनएसओ के द्वारा।
ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आप लोगों के लिए जवाब। एक सौ तिहत्तर दशमलव बयासी लाख करोड़ रुपए का क्या है हमारा वास्तविक जीडीपी का आकार है, यानी भारतीय अर्थव्यवस्था का आकार है, ये बताया गया है एनएसओ के द्वारा। अगला जो क्वेश्चन है हमारा ये है, what can be the total number of ministers in Indian government? मतलब भारत सरकार में मंत्रियों की कुल संख्या कितनी हो सकती है? Option A 15% of total membership of Lok Sabha, Lok Sabha की कुल सदस्यता का 15%। ऑप्शन नंबर बी 15% of total membership of parliament, संसद की कुल सदस्यता का 15%। ऑप्शन नंबर सी 15% of total membership of Rajya Sabha, Rajya Sabha की कुल सदस्यता का 15%, या फिर इनमें से कोई नहीं। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि नरेंद्र मोदी की तीसरी बार क्या बन गई है, सरकार बन गई है, मंत्रिमंडल का गठन भी हो चुका है। तो आप लोगों से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है, क्या कितने मिनिस्टर कुल मिलाकर के बनाए जा सकते हैं भारतीय सरकार में? और इसका जो जवाब हो जाएगा ये हो जाएगा आप लोगों का लोकसभा की कुल सदस्यता का 15%। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है कि ये आपका पार्लियामेंट का 15% नहीं है, ना राज्यसभा का 15% है, ये है किसका, केवल लोकसभा की कुल सदस्यता का 15%। अगला क्वेश्चन है, in which article of Indian constitution council of ministers to aid and advise president is mentioned? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति की सलाहकार के लिए सहायता और सलाह के लिए मंत्री परिषद का उल्लेख किया गया है? आईएमपी है ये भी क्वेश्चन। अनुच्छेद 73, अनुच्छेद 74, अनुच्छेद 75 या फिर अनुच्छेद 76। अनुच्छेद क्रमांक 74 में बोला गया है राष्ट्रपति की सलाह के लिए एक मंत्री परिषद होगा जिसका मुख्य कौन हो गया, प्रधानमंत्री होगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन पूछते हैं। Tenure of minister of government of India is, Bharat सरकार के मंत्रियों का कार्यकाल कितना होता है? 5 साल चुनाव की तारीख से, आधिकारिक राजपत्र में प्रकाशन के तारीख से 5 वर्ष, पहली बैठक की तारीख से 5 वर्ष, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। 5 years from the date of election, 5 years from the date of publication of, uh, publication in official gazette, 5 years from the date of first meeting, या फिर none of the above. Bharat सरकार के मंत्रियों का कार्यकाल कितना होता है?
तो ये हो जाएगा आप लोगों के लिए जवाब नन ऑफ द अबव। ये एक ट्रिक क्वेश्चन है क्योंकि जो मंत्री होते हैं वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना काम करते हैं, मतलब during the pleasure of president काम करते हैं। कौन? जो आपके भारत सरकार के मंत्री होते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, satellite mission Trishna is a joint mission of which two countries? Satellite mission Trishna किन दो देशों का संयुक्त मिशन है? तृष्णा भारत और रूस, भारत और श्रीलंका, भारत और फ्रांस, या फिर भारत और नेपाल, माफ कीजिएगा नेपाल और बांग्लादेश। भारत और रूस, भारत और श्रीलंका, भारत और फ्रांस, या फिर नेपाल और बांग्लादेश, किन दो देशों का एक संयुक्त मिशन है क्या सैटेलाइट मिशन जिसका नाम है तृष्णा? ये आप लोगों को बताना है। इसका जवाब हो जाएगा आप लोगों के लिए भारत और फ्रांस। इंडिया और फ्रांस का ये क्या है, एक संयुक्त सैटेलाइट मिशन है जिसका नाम है क्या, तृष्णा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which technology is to replace the erstwhile FASTags for electronic toll collection? Very important expected question है, ठीक है। मतलब इलेक्ट्रॉनिक टोल संग्रह के लिए पूर्ववर्ती फास्टैग की जगह कौन सी तकनीक लेने वाली है? जो फास्टैग्स थे ये R F I D, R F I D यानी कि रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन पर काम करते थे। उसी तरह अब ये फास्टैग की जगह में आपका आकाश, माफ कीजिएगा सक्षम, सक्षम यूनिट्स लगने वाले हैं। और ये जो होंगे ये कौन सी तकनीक पर आधारित होंगे, ये आप लोगों से सवाल पूछा जा रहा है। Global radio frequency tags, global navigation satellite system, global X-ray polarimeter tags, या फिर none of the above. Global radio frequency tag, global navigation satellite system, global X-ray polarimeter tag, या फिर इनमें से कोई नहीं। कौन से आपका टेक्नोलॉजी पर आधारित होंगे ये सक्षम यूनिट जो फास्ट टैग्स की जगह लेंगे, ये आप लोगों को बताना है। ए, बी, सी या फिर डी। इसका जो जवाब हो जाएगा ये हो जाएगा आपका option number B, global navigation satellite.
Global navigation satellite system पर आधारित होंगे कौन? सक्षम यूनिट्स जो फास्ट टैग की जगह लेंगे और टोल कनेक्शन में अपनी भागीदारी सुनिश्चित करेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, सोलवा BRICS summit to be held in 2024 is hosted by, मतलब दो, अ, 2024 में जो ब्रिक्स का सोलहवां सम्मेलन आयोजित किया गया था वो कहाँ आयोजित किया गया है, ये आप लोगों को जवाब देना है। साउथ अमेरिका, इंडिया, चाइना या फिर रशिया, कौन से उस जगह पर ये आपका सोलहवां ब्रिक्स समिट आयोजित कराया गया था, ये आप लोगों को बताना है। South of-, South Africa, India, China या फिर रशिया। जवाब आप लोगों के लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, रशिया। ठीक है, तो रशिया में 2024 में सोलहवां ब्रिक्स सम्मेलन आयोजित कराया गया था। Where was the recently held G seven summit organise, यानी कि 2024 में जी सेवन का जो समिट रहा है, बैठक रही है, वो कहाँ आयोजित कराई गई थी, ये आप लोगों को बताना है। 2024 में जी सेवन की 50वीं बैठक, फिफ्टियथ मीटिंग ऑर्गेनाइज कराई गई थी और ये कहाँ कराई गई थी, इसका जवाब आप लोगों को देना है। Italy, Turkey, Bali, Japan, A B C D, Italy, Turkey, Bali या फिर जापान। इटली, टर्की, बाली या फिर जापान। इसका जो जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा option number A, Italy. Italy में आयोजन कराया गया था जी सेवन के पचासवें सम्मेलन का। तो ये दोनों ही बातें आप लोग ध्यान रखेंगे। जो ब्रिक्स का सम्मेलन था ये कहां पर हुआ 2024 में? रशिया में हुआ। कौन सा संस्करण था? ये सोलहवां संस्करण था, सिक्सटीन्थ था। और उसी प्रकार जो आपका जी सेवन का समिट था वो कहाँ हुआ 2024 में? इटली में हुआ। और ये कौन सा संस्करण था? इसका पचासवां संस्करण था। ये चारों बातें आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हैं। अगला क्वेश्चन है, who is appointed as the new chief of Indian army? भारतीय सेना के नए प्रमुख के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? Lieutenant general Jagjit Singh, lieutenant general Upendra Dwivedi, lieutenant general Mohit Bakshi या फिर lieutenant general Manoj Pande. Lieutenant general Jagjit Singh, lieutenant general Upendra Dwivedi, general Mohit Bakshi या फिर जनरल मनोज पांडे। किन्हें भारतीय सेना का प्रमुख नियुक्त किया गया है, नवीनतम प्रमुख नियुक्त किया गया है? ये है आपके option number B, lieutenant general Upendra Dwivedi. बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। ठीक है, चलिए अगला जो क्वेश्चन है, who amongst the following became first women helicopter pilot of India? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। हम वही सारे क्वेश्चंस को डील करने की कोशिश कर रहे हैं जो आपके एग्जाम में आप लोगों के लिए उपयोगी हो। तो निम्नलिखित में से कौन भारतीय नौसेना की पहली महिला हेलीकॉप्टर पायलट बनी है? Air marshal Parneet Kaur, commander Priyanka Singh, Anamika B Rajeev या फिर option number D Shubhangi Goswami. कौन है वो जो भारतीय नौसेना की पहली क्या बन गई हैं? हेलीकॉप्टर पायलट बन गई हैं। Air marshal Parneet Kaur, commander Priyanka Singh, Anamika B Rajeev या फिर शुभांगी गोस्वामी। और इन्हें ही prestigious golden wings, golden wings सम्मान से भी नवाजा गया है। और ये हैं आपकी option number C, Anamika B Rajeev. Bharat के अगला क्वेश्चन है, भारत के निम्नलिखित एथलीटों में से किसने 5000 और 1000 मीटर की दौड़ में नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है सन 2024 में? ये आप लोगों का क्वेश्चन है। 2024 में राष्ट्रीय कीर्तिमान बनाया है किसमें? पांच हजार, पांच हजार और 10,000 मीटर दौड़ में। और वो भारत के कौन से एथलीट हैं ये आप लोगों को बताना है। Option A Gulveer Singh, option B Manjeet Bajwa, option C Gagandeep Sandhu, option D Deepak Khattar. Gulveer Singh, Manjeet Bajwa, Gagandeep Sandhu या फिर दीपक खट्टर, इनमें से कौन वो व्यक्ति हैं जिन्होंने राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है पांच सौ, पांच हजार और 10,000 मीटर की दौड़ में? जवाब इसका हो जाएगा option number A Gulveer Singh. ये जो गुलवीर सिंह जी हैं इन्होंने क्या बनाया है? नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है। और आज के लिए हमारा फाइनल क्वेश्चन ये है, who amongst the following cricketers are declared ICC player of the month May? खैर ये बहुत ज्यादा आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, इस वाले क्वेश्चन को हम ऑल टुगेदर स्किप करेंगे।
ऑल टुगेदर क्या करेंगे हम, इसको स्किप करेंगे। तो आज के लिए हमने 50 क्वेश्चंस की जो हमारी सीरीज रही है उसको हमने डील किया है। ये जो क्वेश्चंस होने वाले हैं 300 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होने वाले हैं, किसके लिए? 15 सितंबर को होने वाले हॉस्टल वार्डन के एग्जाम के लिए। कोशिश कीजिएगा ज्यादा से ज्यादा अपने सहपाठियों को जो तैयारी कर रहे हैं हॉस्टल वार्डन की, उन तक ये वीडियो पहुंच सके। कोशिश कीजिएगा कमेंट सेक्शन का यूज करके आप सभी के जवाब दें। बीच-बीच में जो क्वेश्चंस हम पूछते जा रहे हैं उसका भी आप लोग जवाब दें। आखिरी तक इन पूरे 300 क्वेश्चंस को आप अटेम्प्ट करें, अपने एग्जाम में एक्सेल करें। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।